नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। यहां पर आपको देखने को मिलेंगे आज की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। एक देश एक चुनाव को लेकर केंद्र ने कमेटी बनाई, रामनाथ कोविंद अध्यक्ष होंगे। कांग्रेस का सवाल, सरकार को अचानक इसकी जरूरत क्यों पड़ी? जी हां दोस्तों, एक देश एक चुनाव के प्रपोजल पर कानूनी पहलुओं की जांच के लिए केंद्र सरकार ने शुक्रवार को एक कमेटी बना दी है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को इसका अध्यक्ष बनाया गया है। इसका नोटिफिकेशन जल्द जारी हो सकता है। केंद्र सरकार ने 18 सितंबर से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाया। कयास लगाए जा रहे हैं कि सरकार इस सेशन के दौरान एक देश एक चुनाव का बिल ला सकती है। दरअसल दोस्तों, केंद्र की बनाई कमेटी एक देश एक चुनाव के प्रस्ताव से जुड़े कानूनी पहलुओं पर गौर करने के साथ ही आम लोगों की राय भी लेगी। इस बीच भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड्डा शुक्रवार को कोविंद से मिलने उनके आवास पर पहुंचे। हालांकि इस मुलाकात के बारे में दोनों की तरफ से कोई जानकारी नहीं दी गई है। दोस्तों, सरकार की इस पहल पर लोकसभा में विपक्ष के नेता और कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि आखिर एक देश एक चुनाव की सरकार को अचानक जरूरत क्यों पड़ गई है। वहीं कांग्रेस नेता और छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम टी एस सिंहदेव ने कहा कि व्यक्तिगत तौर पर मैं एक देश एक चुनाव का स्वागत करता हूं, यह नया नहीं पुराना ही आइडिया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जी ट्वेंटी समिट से गैर हाजिर रह सकते हैं सऊदी क्राउन प्रिंस। रूस के प्रेसिडेंट पुतिन भारत नहीं आएंगे, चीनी राष्ट्रपति जिनपिंग का पहुंचना भी तय नहीं। जी हां दोस्तों, रूसी राष्ट्रपति पुतिन और चीन के प्रेसिडेंट जिनपिंग के बाद अब सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के भी जी ट्वेंटी समिट में शामिल नहीं होने की आशंका है। न्यूज एजेंसी एएनआई ने पाकिस्तानी मीडिया the nation के हवाले से बताया कि क्राउन प्रिंस ने जी ट्वेंटी के लिए भारत दौरा कैंसिल कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया था कि समिट के बाद वो 11 सितंबर को एक दिन के लिए भारत की स्टेट विजिट पर रहेंगे। इसके ठीक पहले वो कुछ घंटों के लिए पाकिस्तान भी जाने वाले थे। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि बिन सलमान का पाक दौरा स्थगित हो गया है और इसकी नई तारीखें जल्द ही बताई जाएंगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इंडिया गठबंधन की मीटिंग के बाद अनबन, राहुल ने उठाया अडानी का मुद्दा तो भड़क उठी ममता। जी हां दोस्तों, मुंबई में इंडिया गठबंधन की दो दिवसीय बैठक के बाद ममता बनर्जी राहुल गांधी से खफा नजर आई। दरअसल दोस्तों, बैठक के बाद राहुल गांधी ने अडानी का मुद्दा उठाया था, जिसे लेकर ममता बनर्जी ने कहा कि राहुल ने अचानक से ही इस मामले को खड़ा कर दिया। उन्होंने इस मुद्दे पर चर्चा करने से पहले विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक दलों से परामर्श भी नहीं किया। क्या ये सही और सामरिक कदम है? दरअसल दोस्तों, ममता बनर्जी इस बात से भी नाराज है कि कांग्रेस बंगाल में वाम दलों के साथ गठबंधन को लेकर भी अनिच्छुक है। वहीं दोस्तों, विपक्षी गठबंधन इंडिया 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर बड़ा कार्यक्रम आयोजित कर सकता है। मुंबई मीटिंग में दो, दो अक्टूबर को बड़े कार्यक्रम को लेकर चर्चा हुई। उधर विपक्षी गठबंधन के गठन की रूपरेखा अब अंतिम चरण में है, लिहाजा अब बड़ी रैलियां होने की संभावनाएं हैं। ये रे, ये रैलियां पटना, नागपुर, चेन्नई में हो सकती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, महिला पहलवानों का यौन शोषण मामला। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने 16 सितंबर तक सुनवाई स्थगित की। पूर्व डब्ल्यू अध्यक्ष ब्रजभूषण पर आरोप। जी हां दोस्तों, भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष ब्रजभूषण पर छह बालिंग पहलवानों के यौन शोषण केस की सुनवाई दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में 16 सितंबर तक स्थगित कर दी गई है। पिछली तारीख पर कोर्ट ने क्षेत्रीय क्षेत्राधिकार पर दलीलें सुनने के लिए सुनवाई को एक सितंबर तक के लिए स्थगित किया था। इससे पहले मामले में बीस जुलाई को ब्रजभूषण शरण सिंह और डब्ल्यूएफआई के सस्पेंडेड सहायक सचिव विनोद तोमर को अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हरजीत सिंह जसपाल ने जमानत दे दी थी। दोस्तों, पहलवान बजरंग पूनिया, विनेश फोगाट और साक्षी मलिक सहित अन्य नामी पहलवानों ने यौन उत्पीड़न के आरोप लगाकर ब्रजभूषण के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए इसी साल जनवरी में धरना प्रदर्शन की शुरुआत की थी। कई दिनों तक दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिया गया था। इस बीच ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने केस भी दर्ज किया था। इसके बाद दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला, अमान्य विवाह से पैदा हुए बच्चों का भी माता पिता की पैतृक संपत्ति पर हक होगा। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला आया है। अमान्य और शून्य विवाह से पैदा हुए बच्चों को भी माता पिता की पैतृक संपत्ति में हक मिलेगा। ऐसे बच्चों को भी वैध कानून वारिसों के साथ हिस्सा मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह नई व्यवस्था दी है। अब तक ऐसी संतानों को माता पिता की स्वतः अर्जित संपत्ति में ही हिस्सा मिलता था। हिंदू मैरिज एक्ट की धारा सोलह तीन का दायरा बढ़ा दिया गया है। ग्यारह साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का निपटारा किया। दरअसल दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के chief justice CJI DY Chandrachud, justice JP Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा का यह आम फैसला शुक्रवार को आया। हिंदू मैरिज एक्ट की धारा सोलह तीन में कहा गया है कि अमान्य और शून्य विवाह से पैदा हुए बच्चों को माता पिता की पैतृक संपत्ति में अधिकार नहीं होगा। अदालत को तय करना था कि किसी अमान्य और शून्य विवाह से पैदा हुए बच्चों को हिंदू कानून के अनुसार माता पिता की पैतृक संपत्ति में अधिकार है या नहीं। साथ ही पिता की मृत्यु से पहले माता पिता दोनों अलग हो जाते हैं तो इसी स्थिति में पैदा हुआ बच्चा पिता के पक्ष की विरासत में मिली संपत्ति का हकदार होगा या नहीं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मणिपुर में बीते तीन दिन में आठ और मौतें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा सरकारें प्रभावितों तक खाना दवाएं पहुंचाएं, जरूरत पड़े तो राशन की एयर ड्रॉपिंग कराएं। जी हां दोस्तों, मणिपुर एक बार फिर सुलग उठा है। चूरा चांदपुर और विष्णुपुर जिले के बॉर्डर पर बफर जोन में उनतीस अगस्त से शुरू हुई हिंसा अब भी जारी है। पिछले तीन दिन में आठ लोगों की मौत हो चुकी है। हिंसा में अट्ठारह लोग गंभीर रूप से घायल हैं। आदिवासी संगठन आईटीएलएफ ने चूरा चांदपुर में बंद का ऐलान किया है। आर्मी का कहना है कि महिला गठबंधन उन्हें हिंसाग्रस्त इलाकों में आगे जाने नहीं दे रहा है। उधर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार यानी कि एक सितंबर को केंद्र और मणिपुर सरकार को हिंसा प्रभावितों तक भोजन, दवाएं और बुनियादी सामान पहुंचाने का निर्देश दिया। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेपी पारदीवाल की बेंच ने सरकार से अलग अलग संगठनों की नाकेबंदी से खुद निपटने को कहा है। साथ ही ऑप्शन, ऑप्शन के तौर पर प्रभावित इलाकों में राशन की एयर ड्रॉपिंग की सलाह दी है। मामले की अगली सुनवाई छह सितंबर को होगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, छह राज्यों में शुरू हुई मेरा बिल मेरा अधिकार स्कीम। 200 के gst बिल से एक करोड़ तक इनाम जीतने का मौका, हर महीने 800 लोग चुने जाएंगे। जी हां दोस्तों, देश के लोग हर खरीदारी पर gst बिल लें। लोगों में यह आदत डालने के लिए केंद्र सरकार ने एक सितंबर से छह राज्यों में मेरा बिल मेरा अधिकार स्कीम लॉन्च की है। इस स्कीम में कम से कम दो सौ रुपए के gst बिल से आप हर महीने दस लाख रुपए तक जीत सकते हैं। वहीं हर तीन महीने पर बम्पर लकी ड्रॉ में एक करोड़ रुपए जीतने का मौका मिलेगा। इस योजना का फायदा लेने के लिए आपको इसका मोबाइल ऐप डाउनलोड करना होगा। फिलहाल इस सुविधा को असम, गुजरात और हरियाणा, पुडुचेरी, दमन दीव और दादर नगर हवेली में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू किया गया है। यह योजना अगले बारह महीनों तक चलती रहेगी। दरअसल दोस्तों, केंद्र सरकार इस स्कीम में लकी ड्रॉ के जरिए हर महीने आठ सौ लोगों का चयन करेगी। इन चुने गए सभी लोगों को दस दस हजार रुपए का इनाम मिला जाएगा। वहीं दोस्तों, हर महीने दस ऐसे लोगों को भी चुना जाएगा जिन्हें दस दस लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। इसके अलावा हर तीन महीने पर इन्हीं बिलों पर बम्पर ड्रॉ भी निकाला जाएगा, जिनमें दो लोगों को एक एक करोड़ का पुरस्कार दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, खत्म होगी विस्तारा, एयर इंडिया के साथ मर्जर को सीसीआई की मंजूरी। जी हां दोस्तों, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने टाटा ग्रुप की विमानन कंपनी एयर इंडिया और विस्तारा के विलय की अनुमति दे दी है। हालांकि यह अनुमति कुछ शर्तों पर निर्भर है। विस्तारा के मर्जर के बाद अब एयर इंडिया देश की दूसरी सबसे बड़ी डोमेस्टिक एयरलाइन और सबसे बड़ी इंटरनेशनल एयरलाइन बन गई है। टाटा ग्रुप को उसके एयरलाइन कारोबार को बढ़ाने की दिशा में इसे बड़ा कदम माना जा रहा है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, टाटा एसआईए एयरलाइन के नाम से भी इसे जाना जाता है, क्योंकि यह टाटा सन्स और सिंगापुर एयरलाइन की जॉइंट वेंचर है। सीसीआई ने सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म एक्स पर शुक्रवार को बताया कि उसने विलय को मंजूरी दे दी है। उसने कहा कि सीसीआई ने टाटा एसआईए एयरलाइन के एयर इंडिया में विलय को और पार्टियों द्वारा प्रस्तावित स्वैच्छिक प्रतिस्पर्धाओं के अनुपालन के अधीन एयर इंडिया में सिंगापुर एयरलाइन द्वारा कुछ शेयरों के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, R Madhavan film and television institute FTII के नए प्रेसिडेंट बने। सूचना प्रसारण मंत्रालय ने की घोषणा। एक्टर बोले, उम्मीदों पर खरा उतरने का प्रयास करूंगा। जी हां दोस्तों, actor R Madhavan film and television institute of India FTII के नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। इससे पहले फिल्म मेकर शेखर कपूर इस पद पर थे। तीन मार्च दो हज़ार तेईस को उनका कार्यकाल खत्म हो गया था। सूचना प्रसारण मंत्रालय की तरफ से माधवन की नियुक्ति की गई है। मंत्रालय ने इसके लिए प्रेस रिलीज भी जारी की। अनुराग ठाकुर ने माधवन को शुभकामनाएं भी दी है। एक्टर ने भी उनका शुक्रिया अदा किया। कुछ दिन पहले माधवन की film Rocketry the Nambi effect को नेशनल अवार्ड मिला था। दोस्तों सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने लिखा कि एफटीआईआई का प्रेसिडेंट और गवर्निंग काउंसिल का अध्यक्ष मनोनीत होने पर आर माधवन को दिल से बधाई। मुझे उम्मीद है कि संस्था को आपके अनुभव का पूरा लाभ मिलेगा। आप इस संस्था को ऊंचाइयों पर ले जाएं, यही आशा करता हूं। वहीं दोस्तों अनुराग ठाकुर ने इस ट्वीट पर एक्टर का भी जवाब आया है। उन्होंने लिखा है कि सम्मान के लिए मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। मैं सबकी उम्मीदों पर खरा उतरने का पूरा प्रयास करूंगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, लिव इन रिलेशनशिप देखने सुनने में ही आकर्षित लगती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा विवाह को खत्म करने के लिए ये योगदान दे रही हैं। जी हां दोस्तों, लिव इन रिलेशनशिप देखने, देखने और सुनने में बहुत आकर्षक लगती है, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है ऐसा लगने लगता है कि इन रिश्तों की कोई सामाजिक मान्यता नहीं है और ये जीवन भर नहीं चल सकता।
एक मामले के आरोपी को जमानत देते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यह टिप्पणी की। हाईकोर्ट ने कहा कि मिडिल क्लास नैतिकता को भारत जैसे देश में अनदेखा नहीं किया जा सकता। हमारे देश में ज्यादातर मिडिल क्लास आबादी ही है। किसी भी देश की स्थिरता, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक स्थिति उसमें रहने वाले मिडिल क्लास की संख्या पर निर्भर करती है। पाकिस्तान का उदाहरण देते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि पड़ोसी देश में मिडिल क्लास और मिडिल क्लास नैतिकता की कमी का असर वहां की सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक असंतोष में देखा जा सकता है। पाकिस्तान की ज्यादातर समस्याओं का कारण वहां मिडिल क्लास की कमी की वजह है। पाकिस्तान में सिर्फ बेहद अमीर और बेहद गरीब ही ज्यादा है। कोर्ट ने कहा कि जो सुरक्षा, सामाजिक स्वीकार्यता, प्रगति और स्थायित्व विवाह में मिलता है वो कभी भी लिव इन रिलेशनशिप में नहीं मिल सकती। देश में विवाह की संस्था को समाप्त करने के लिए सिस्टमेटिक डिजाइन चल रहा है। फिल्में और टीवी सीरियल्स भी विवाह की संस्था को मिटाने में योगदान दे रहे हैं। कोर्ट ने इस मामले में लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे युवक को जमानत देते हुए आदेश में ये सब बातें लिखी। इस युवक पर उसकी लिव इन पार्टनर रही युवती ने दुष्कर्म का आरोप लगाया था। कोर्ट ने युवक को जमानत देते हुए कहा कि ये भी ऐसे मामलों में से एक है जहां लिव इन रिलेशनशिप को एंजॉय करने के बाद युवा अपने रास्ते अलग कर लेते हैं और जैसा ज्यादातर मामलों में होता है कि लड़की एफआईआर कर विवाह का प्रयास करती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अरविंद केजरीवाल का मोदी सरकार पर निशाना, कहा जो खुद को भगवान समझने लगते हैं उनका पतन जल्द होता है। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के मुंबई में विपक्षी Indian National Development Inclusive Alliance यानी कि इंडिया के दूसरे दिन की बैठक पूरी हो गई। इसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल जनता से मुखातिब हुए और मोदी सरकार पर जमकर हमला किया। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मौजूदा सरकार आजाद भारत की सबसे भ्रष्ट सरकार है। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि ये इंडिया अलायंस केवल चंद पार्टियों का अलायंस नहीं बल्कि देश के 140 करोड़ लोगों का गठबंधन है। देश भर से बहुत बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हो रहे हैं। ये लोग भारत का निर्माण करने के लिए एक साथ आ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि आज हमें बहुत दुख होता है ये जानकर कि मोदी सरकार आजाद भारत की सबसे भ्रष्ट सरकार है। विदेशी अखबारों के फ्रंट पेज पर खबर छप रही है कि मोदी सरकार एक आदमी के एक आदमी के लिए काम कर रही है। वो एक आदमी भारत से पैसा निकाल निकाल कर विदेश में ले जा रहा है और देश की सरकार उसकी मदद कर रही है। वहीं दोस्तों अरविंद केजरीवाल ने महंगाई को लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आज हमारे देश में परिवार अपना खर्च नहीं चला पा रहा है, आमदनी उतनी ही है लेकिन खर्चे बढ़ते जा रहे हैं। सरकार के पास जाते हैं तो सरकार एक आदमी के पीछे लगी हुई है। इससे ज्यादा अहंकारी सरकार कभी नहीं हुई। ये लोग अपने आप को भगवान से भी बड़ा समझने लगे हैं। जो खुद को भगवान समझने लगता है उनका पतन भी जल्द ही होता है। इसके बाद दोस्तों जाने अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर। महीने के पहले कारोबारी दिन शेयर बाजार में रही तेजी, सेंसेक्स 555 अंक बढ़कर पैंसठ हजार तीन सौ सतासी पर बंद, एनटीपीसी निफ्टी 50 का टॉप गेनर रहा। जी हां दोस्तों, महीने के पहले कारोबारी दिन शुक्रवार को शेयर बाजार में जबरदस्त तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स 555 अंक की तेजी के साथ पैंसठ तीन सौ सतासी के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में एक सौ इक्यासी अंक की तेजी देखने को मिली। यह उन्नीस के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के तीस में से छब्बीस शेयरों में तेजी और चार में गिरावट देखने को मिली। एनटीपीसी का शेयर निफ्टी फिफ्टी का टॉप गेनर और डॉक्टर रेड्डीज निफ्टी फिफ्टी का टॉप लूजर रहा। इसके अलावा दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर और टॉप लूजर्स की बात करें तो दोस्तों टॉप गेनर्स में एनटीपीसी के अलावा जियो फाइनेंशियल और ओएनजीसी भी रहे। इसके अलावा टॉप लूजर्स में सिप्ला, एचडीएफसी और डॉक्टर रेड्डीज टॉप लूजर्स रहे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आदित्य एल वन का लॉन्चिंग काउंटडाउन शुरू। सुबह साढ़े ग्यारह बजे श्रीहरिकोटा से लॉन्च होगा। मिशन की सफलता के लिए इसरो चीफ मंदिर पहुंचे। जी हां दोस्तों, इसरो ने शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर दस मिनट पर सोलर मिशन आदित्य एल वन की लॉन्चिंग का तेईस घंटे चालीस मिनट का काउंटडाउन शुरू कर दिया था। आदित्य एल वन को दो सितंबर की सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर P S L V X L rocket के जरिए श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों मिशन की लॉन्चिंग से पहले इसरो चीफ एस सोमनाथ ने शनिवार को आंध्र प्रदेश के चेंगलम्मा परमेश्वरी मंदिर पहुंचे। यहां उन्होंने मिशन की सफलता के लिए प्रार्थना की। इससे पहले सोमवार 28 अगस्त को इसरो चीफ एस सोमनाथ ने तमिलनाडु के सुल्लूरपेटा में श्री चेलम्मा परमेश्वरी मंदिर में पूजा की थी। उन्होंने बताया था कि किसी भी मिशन की लॉन्चिंग से पहले इसरो के साइंटिस्ट इस मंदिर में आते हैं। यह परंपरा पिछले पंद्रह साल से चली आ रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान से मुकाबले के लिए टीम इंडिया तैयार। कप्तान रोहित शर्मा ने कहा, शाहीन और नसीम के लिए होमवर्क किया, रिस्क फ्री बैटिंग पर जोर। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम एशिया कप 2023 में पाकिस्तान के खिलाफ अपने पहले मैच के लिए पूरी तरह तैयार है। भारतीय बल्लेबाज पाकिस्तानी तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और हारिस रऊफ का सामना करने के लिए होमवर्क पूरा कर मैदान में उतरने वाले हैं। ये बातें टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने शनिवार को होने वाले महामुकाबले के एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। दोस्तों छत्तीस साल के भारतीय कप्तान ने पाकिस्तानी टीम की तारीफ करते हुए कहा कि कुछ साल से वे अच्छा क्रिकेट खेल रहे हैं। बात चाहे पिछले एशिया कप की हो या फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, दोनों में बाबर आजम की टीम ने दमदार खेल दिखाया। वनडे में भी टीम ने अच्छा प्रदर्शन किया है। कोई टीम ऐसे ही नंबर वन नहीं बनती, इसके पीछे काफी मेहनत होती है। मुझे भरोसा है कि उन्होंने भी काफी मेहनत की है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Dream Girl two box office collection. Dream Girl two का रक्षाबंधन को फायदा, सातवें दिन गदर टू को पीछे छोड़ कमा ली इतनी रकम। जी हां दोस्तों, रक्षाबंधन के मौके पर फिल्म देखना अच्छा ऑप्शन होता है। वहीं इसका फायदा हाल ही में रिलीज हुई फिल्मों को मिला है, जहां गदर टू की चर्चा के चलते फिल्म का कलेक्शन हर दिन बढ़ रहा है और 500 करोड़ की कमाई करने को यह फिल्म तैयार है। तो वहीं सात दिन पहले रिलीज हुई ड्रीम गर्ल टू का कलेक्शन भी हर दिन रफ्तार से बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते आयुष्मान खुराना की फिल्म सौ करोड़ का कलेक्शन करने को तैयार नजर आ रही है। वहीं दोस्तों आने वाले दिनों में फिल्म धमाकेदार कलेक्शन करती या नहीं इसका पता नहीं, लेकिन सौ करोड़ का कलेक्शन कर, हासिल करने के पूरे आसार हैं। जल्द ही ड्रीम गर्ल टू सौ करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र है और सभी भारतीय हिंदू हैं। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि भारत एक हिंदू राष्ट्र है और सभी भारतीय हिंदू हैं तथा हिंदू सभी भारतीयों का प्रतिनिधित्व करते हैं, करते हैं। उन, उन्होंने लोगों की अपेक्षाओं का उल्लेख करते हुए कहा कि संघ को इस सब के बारे में सोचना चाहिए।
आरएसएस प्रमुख यहाँ दैनिक तरुण भारत अखबार चलाने वाली कंपनी श्री नर केसरी प्रकाशन लिमिटेड की नई इमारत मधुकर भवन के उद्घाटन के अवसर पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र है और यह एक सच्चाई है। वैचारिक रूप से सभी भारतीय हिंदू हैं और हिंदू का मतलब सभी भारतीय हैं। वे सभी को आज आज जो भारत में है, वे हिंदू संस्कृति, हिंदू पूर्वजों और हिंदू भूमि से संबंधित हैं। इसके अलावा और कुछ नहीं। भागवत ने कहा कि कुछ लोग इसे समझ गए हैं, जबकि कुछ अपनी आदतों और स्वार्थ के कारण समझने के बाद भी इस पर अमल नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ लोग या तो इसे अभी तक समझ नहीं पाए हैं या भूल गए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भारत के पूर्व सेना प्रमुखों की ताइवान विजिट, चीन हुआ नाराज, कहा वन चाइना पॉलिसी को माने भारत, ताइवान से डिफेंस सहयोग बढ़ाने से बचे। जी हां दोस्तों, 8 अगस्त को भारतीय सेना के तीन पूर्व सैन्य अधिकारियों ने ताइवान का दौरा किया था। इस पर चीन ने गुरुवार को कड़ी आपत्ति जाहिर की है। दरअसल दोस्तों, एक पाकिस्तानी पत्रकार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेन बिन से इस मामले पर सवाल पूछा। इसके जवाब में वैन बिन ने कहा कि हम ताइवान के साथ किसी भी ऑफिशियली बातचीत का विरोध करते हैं। वैन बिन ने कहा कि ताइवान को लेकर हमेशा से हमारी यही पोजीशन रही है। हमें उम्मीद है कि भारत भी एक चीन वाले सिद्धांत को मानेगा और ताइवान से किसी भी तरह का मिलिट्री और सिक्योरिटी सहयोग बढ़ाने से दूर होगा। द इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक पूर्व admiral Karambir Singh, general M M Naravane और पूर्व chief of air staff R K S Bhadauria ने ताइवान का दौरा किया था। ये ताइवान में हुए इंडो पैसिफिक सिक्योरिटी डायलॉग में शामिल हुए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चंद्रयान तीन ने चंद्रमा की सतह पर भूकंप रिकॉर्ड किया। विक्रम लैंडर पर लगे आईएलएसए पेलोड ने कंपन को मापा। इसरो बोला सोर्स का पता लगा रहे हैं। जी हां दोस्तों, चंद्रयान तीन का लैंडर और रोवर चंद्रमा के साउथ पोल पर अब तक sulphur, aluminium, calcium, iron, chromium, titanium, manganese, silicon और ऑक्सीजन की मौजूदगी का पता लगा चुका है। हाइड्रोजन की खोज जारी है। तेईस सितंबर को चंद्रमा पर लैंडिंग के बाद विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर धरती पर रोज नई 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 जानकारियां भेज रहे हैं। दोस्तों इकतीस अगस्त को इसरो ने बताया कि चंद्रयान तीन के लैंडर विक्रम लैंडर पर लगे instruments of lunar seismic activity यानी कि आईएलएसए पेलोड ने चंद्रमा की सतह पर भूकंप की प्राकृतिक घटना को रिकॉर्ड किया। यह भूकंप 26 अगस्त को आया था। इसरो ने बताया कि भूकंप के सोर्स की जांच जारी है। इसरो ने सोशल मीडिया पर बताया कि चंद्रयान तीन के लैंडर पर लगा ILSA payload micro electro mechanical system MEMS technology पर आधारित है। यह पहली बार है जब चांद की सतह पर ऐसा इंस्ट्रूमेंट भेजा गया है। रोवर और अन्य पेलोड के चलने से चांद पर होने वाले कंपन को इस इंस्ट्रूमेंट ने रिकॉर्ड किया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जेडीएस सांसद प्रज्वल रेवन्ना की लोकसभा सदस्यता रद्द। 2019 चुनाव में इलेक्शन कमीशन को झूठा हलफनामा दिया था। सदन में पार्टी के एकमात्र सदस्य थे। जी हां दोस्तों, कर्नाटक हाईकोर्ट ने जेडीएस सांसद प्रज्वल रेवन्ना की लोकसभा सदस्यता रद्द कर दी है। कोर्ट ने कहा है कि उन्होंने दो के लोकसभा चुनाव में इलेक्शन कमीशन को हलफनामे में गलत जानकारी दी थी। उन्होंने अपनी 24 करोड़ से अधिक की इनकम छिपाई थी। प्रज्वल जेडीएस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के पोते हैं। प्रज्वल साल 2019 के लोकसभा चुनाव में जीतने वाले पार्टी के एकमात्र सांसद थे। उनकी सांसदी रद्द होने के बाद अब लोकसभा में पार्टी के पास कोई सदस्य नहीं बचा है। दरअसल दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, लोकसभा चुनाव में प्रज्वल ने बीजेपी उम्मीदवार आरकल लाडू मंजू को हासन सीट से हराकर जीत हासिल की थी। नतीजे आने के बाद मंजू ने 26 जून 2019 को हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि प्रज्वल ने चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करते वक्त दिए हलफनामे में अपनी इनकम की गलत जानकारी दी थी। उन्होंने संसदीय क्षेत्र की जनता को गुमराह कर चुनाव जीता है। ऐसे में उनकी सांसदी रद्द कर दी जाए। 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान हलफनामा दाखिल करते समय प्रज्वल ने अपनी 24 करोड़ से अधिक की इनकम छिपाई थी। कोर्ट ने प्रज्वल को अगले छह साल के लिए चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित भी कर दिया है। हालांकि प्रज्वल रेवन्ना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत के कितने शहरों में कुंभ का आयोजन कराया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि भारत के कितने शहरों में पूर्ण कुंभ का आयोजन होता है तो जल्दी से उन शहरों की संख्या कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।